समस्याओंका पहाड़ इस शहर में खड़ा हो गया है। समस्याओंका पहाड़, समझते हैं आप, पहाड़ खड़ा हो गया है। लोगों की मदद करने का काम है, करना पड़ेगा। आधार कार्ड का कैंप लगाया जाएगा, ये कैंप लगाया जाएगा, वो कैंप लगाया जाएगा। पिछले पांच साल में कैंप क्यों नहीं लगते? राशन कार्ड का कैंप लगाया जाएगा, अच्छी बात है, लगना चाहिए, हमारी भी पार्टी के लोगों ने लगाना चाहिए। मगर पांच साल क्या हुआ? पांच साल में आपको ये याद नहीं पड़ा कि आधार कार्ड की जरूरत है, राशन कार्ड की जरूरत है, पासपोर्ट की जरूरत है, पुलिस क्लियरेंस की जरूरत है। पांच साल भूल जाते हो और जब चुनाव आता है तो खोटे आश्वासन देने का काम शुरू होता है। ये शहर में कोई दूसरी पार्टी होर्डिंग नहीं लगा सकती। ये शहर में आप आंदोलन महानगर पालिका के खिलाफ नहीं कर सकते। ये डिक्टेटरशिप नहीं है तो क्या है? आप महापालिका के बाहर आंदोलन नहीं कर सकते हो, मालूम है आपको? कितनों को मालूम है? हाथ ऊपर कीजिए। कि आप महापालिका के बाहर आंदोलन करना आपको अलाउड नहीं है। शहर में होर्डिंग और कोई पार्टी की नहीं लग सकती, क्योंकि सारा टेंडर यही लोग लेते हैं और वो कॉन्ट्रैक्टर के साथ पार्टनरशिप करते हैं। प्रमोद महाजन सभागृह टेंडर यही लोग लेते हैं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टेंडर यही लोग लेते हैं। हॉकर्स की तकलीफ इस शहर में इतनी बढ़ गई है कि पंद्रह हजार हॉकर इस शहर में हो गए हैं। उसका टेंडर कौन ले रहा है? यही लोग ले रहे हैं। एक करोड़ रुपया म्युनिसिपैलिटी का जमा होता था दो हज़ार बारह तक, म्युनिसिपैलिटी टेंडर निकालती थी, वो एक करोड़ रुपए का था। पिछले चार साल से टेंडर भी नहीं निकल रहा है और आठ करोड़ रुपया ही रखा है। और मेरे ख्याल से सिर्फ दस दस टका या बीस टका एक्सटेंड कर रहा है, दस टका खाली एक्सटेंड कर रहा है, टेंडर नहीं निकाला जा रहा है। और वो आठ करोड़ नौ करोड़ रुपया म्युनिसिपैलिटी में जमा होता है। तो इससे समझ जाइए कि हॉकर शहर में कैसे बढ़ गए, क्यों बढ़ गए, और फिर क्या करने का है तो ड्रामेबाजी करने का है। शाम में बाजार जब भरता है, बाउंसर्स बाउंसर्स लेकर के पब्लिक के बीच में ड्रामा करने का कि हम देखो हॉकर्स को हटा रहे हैं लेकिन हॉकर्स हटते नहीं है। हम हॉकर्स हटा रहे हैं मगर हॉकर हटते नहीं है। मगर हॉकर से म्युनिसिपैलिटी का पैसा कौन वसूल कर रहा है? म्युनिसिपैलिटी कर रही है। कौन कर रहा है? म्युनिसिपैलिटी कर रही है। और फिर शाम में ये हटाने का ड्रामा भी करते हैं। रास्तों में खड्डे कितने हैं? आपके पास स्कूटर है, गाड़ियां हैं, बस चलती है, होर्डिंग क्या लगी है? हमारे शहर में कंक्रीट के रास्ते। जिसके घर में गैस का पाइपलाइन है उस महिला का फोटो पोस्टर में लगाते कि मेरे घर में गैस आ गया।